Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार career update by engineer में। मैं हूं ranjan raj. उम्मीद करता हूं आप सभी बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतरीन तरीके से आप लोग अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो सभी बच्चों का, सभी दोस्तों का स्वागत है आज की क्लास में। नए प्रश्नों की एक श्रृंखला आज हम लोग शुरू कर रहे हैं। जल्दी से आप लोग एक बार हमारे साथ जुड़ जाएंगे और उसके बाद हम लोग अपने इस क्लास को शुरू कर रहे होंगे। दोस्तों इसके पहले हमारी पांच क्लास हो चुकी है, ठीक है। alp Technician को टारगेट में रखते हुए हमारी जो इसके पहले पांच क्लास हो चुकी है, आज है हमारी क्लास सिक्स। ठीक है भाई, आज है हमारी क्लास सिक्स। अगर आपने नहीं देखा दोस्त तो इसके पहले की क्लासेस बहुत ही महत्वपूर्ण डिस्कशन किया है हमने। तो आज हमारी क्लास सिक्स है। इसके प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी तो प्लेलिस्ट आप चेक कर लेना, वहां से आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो। ठीक है, वहां से आप क्या कर सकते हो, सारी क्लासेस को देख सकते हो। आगे बता दूं कि भाई कल से ही हमारी जो कोर्स है वो शुरू हो चुका है। diesel mechanic का कोर्स है, मास्टर बैच है, alp हो, बीआरओ हो। बीआरओ के लिए नहीं, बीआरओ के बच्चे किसका लेंगे, अगर आप भले ही आपका diesel mechanic है, लेकिन अगर बीआरओ का फॉर्म आपने भरा है तो कौन सा कोर्स लेंगे, मोटर मैकेनिक व्हीकल वाला। किसका, मोटर मैकेनिक व्हीकल वाला। और बाकी जो डीजल से रिलेटेड किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जैसे alp वगैरह की, तो डीजल वाले बच्चे ये वाला कोर्स जो है ज्वाइन कर सकते हैं। अभी कल से ही हमारी क्लासेस शुरू हुई है। एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना दोस्त। एप्लीकेशन का नाम है क्या, career update by engineer, जो हमारे चैनल का नाम है। चलिए अब आइए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न आपसे पूछा भाई कि गजन पिन का जो उपयोग है वो क्या होता है। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि गजन पिन कहाँ पे लगा होता है। ठीक है भाई, चलिए सभी को गुड मॉर्निंग दोस्त। विनोद पटेल लाइफ स्टाइल, ठीक है, चलिए अंकुश, कृष्णा, केतन, विशाल, धनीराम, सभी को भाई मेरी तरफ से गुड मॉर्निंग। सभी दोस्तों का स्वागत है आज की क्लास में। अब देखिए क्या है, गजन पिन क्या करता है, तो क्या मुख्य गियर और कैम शाफ्ट को, तो भाई गियर से तो कोई संबंध ही नहीं है किसका, गजन पिन का। पिस्टन और पिस्टन रॉड को जोड़ता है। अगला है पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड को जोड़ता है। बताओ भाई, देखो यहाँ पे कंफ्यूजन है क्योंकि पिस्टन है और पिस्टन रॉड है, अगला है पिस्टन है और कनेक्टिंग रॉड है, तो कौन सा उत्तर सही होगा। चलिए सी उत्तर दे रहे हैं, तो सी उत्तर ही क्या होगा हमारा, सही होगा। दोस्त एक फिगर देखो, बीस बार फिगर इसीलिए बनाता हूं ताकि आपको चीजें क्या हो, याद हो। देखो ये है सिलेंडर, सिलेंडर के अंदर हो गया पिस्टन, ठीक है। पिस्टन थोड़ा अच्छे से चौड़ा बना देता हूं ताकि सारी चीजें आपको दिखा सकूं यहाँ पर।
देखो ये हो गया आपका पिस्टन। पिस्टन के नीचे की तरफ एक यहाँ पर होल होता है, ठीक है, होल। ऊपर क्या लगी होगी, ऊपर हमारी जो पिस्टन में रिंग्स लगी होगी, रिंग्स तीन की जगह नहीं इसलिए दो ही बना दे रहा हूं। वैसे मिनिमम कितनी रिंग होनी चाहिए, तीन रिंग होनी चाहिए। अब देखो यहाँ जो होल है इसी में एक पिन रहेगा, पिन जिसे हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त, जिसे हम लोग बोलते हैं गजन पिन, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पिस्टन पिन, गजन पिन या पिस्टन पिन। और यही इस पिस्टन पिन किससे जुड़ा होता है, पिस्टन पिन किससे जुड़ा होता है भाई, तो पिस्टन पिन जुड़ा होता है कनेक्टिंग रॉड से। ये आपका पार्ट कौन सा होता है, ये आपका पार्ट होता है कनेक्टिंग रॉड, कनेक्टिंग रॉड। ये वाला क्या है, ये वाला है आपका क्रैंक पिन। ये क्या है, ये क्रैंक पिन है। जैसे वो गजन पिन है वैसे ही ये क्या है दोस्त, वैसे ही ये क्रैंक पिन है। ये वाला पार्ट क्या है, ये वाला है आपका क्रैंक, और ये क्या है आपकी, ये है आपकी क्रैंक शाफ्ट, ठीक है। तो यही क्या होती है, एक नॉर्मल इंजन की संरचना, यानी कि लीनियर संरचना आप इसको बोल सकते हो। बाकी कंस्ट्रक्शन तो क्या होगा, काफी हैवी होगा, ठीक है भाई। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे प्रश्न में थोड़ा सा गलती है, यहाँ पे आप क्या लिखोगे, यहाँ पे जो प्रश्न पूछा है निम्नलिखित में से किसे, यहाँ पर होगा इंजन, इंजन की नींव, इंजन की जो फाउंडेशन है वो हम लोग किसे कह सकते हैं, ये आपको बताना है भाई। सिलेंडर की नींव नहीं, निम्नलिखित में से किसे इंजन, यहाँ पे क्या कर लो इंजन, इंजन की क्या कहते हैं, इंजन की नींव कहा जाता है, ठीक है। यहां पर भी कर लो। बताइए दोस्त, इस प्रश्न का जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए, ठीक है, क्योंकि अगर बीस प्रश्न मैं लाता हूं, अगर कम समय में ही हो जाता है तो हमको खींचने की कोई जरूरत नहीं है। जहां पर एक्सप्लेनेशन जरूरी है वो एक्सप्लेनेशन मैं आपके साथ करूंगा, ठीक है। चलिए भाई, हाँ गुड मॉर्निंग भाई दीपेश सारंग, मखराज मीना, गुड मॉर्निंग सभी को दोस्त। क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नींव मतलब क्या, फाउंडेशन, जिसके बिना भवन खड़ा ही ना हो। तो अच्छा बताओ, अगर हमारा इंजन में अगर सिलेंडर ब्लॉक नहीं होगा, सिलेंडर ब्लॉक मतलब मैंने कल आपको बताया था कि सिलेंडर है, इसको दो भागों में बांट दो, ऊपरी भाग क्या हो गया, हेड हो गया, और ये वाला जो पार्ट हो गया क्या हो गया, ब्लॉक हो गया। अब सिलेंडर ब्लॉक ही नहीं रहेगा तो क्या इंजन बन पाएगा दोस्त? सिलेंडर हेड नहीं रहेगा, ऊपर से खुला छोड़ दोगे तो क्या इंजन बन पाएगा? और इसी तरीके से क्रैंक केस नहीं रहेगा तो इंजन नहीं बन पाएगा। यानी कि किसे इंजन की नींव कहा जाता है, तो इन सभी को हम लोग क्या कहते हैं, इंजन की नींव कहते हैं। ठीक है भाई, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है, बी प्रकार के इंजन में बेलनों के बीच का सामान्य कोण क्या होता है? What is the normal angle between the cylinders in a V type engine? बताओ भाई, थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला प्रश्न है आपके लिए, बताइए इस प्रश्न का उत्तर। चलिए तीसरे का उत्तर दे रहे हैं ए, कुछ लोग दे रहे हैं सी, कुछ लोग दे रहे हैं बी, ठीक है, कुछ लोग दे रहे हैं डी। डी किसी का उत्तर नहीं आया। चलिए तो सही उत्तर क्या होगा दोस्त? साठ डिग्री होगा। सही उत्तर क्या होगा? साठ डिग्री। अब मैं आपसे कहूं भाई we type का इंजन, ये इंजन है कैसा, ये इंजन है कैसा? तो इसके लिए दोस्त हमको क्या करना पड़ेगा, इंजन का वर्गीकरण देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखो, जो हम अपने पढ़ाने के हिसाब से, पढ़ाई के हिसाब से जो हम लोग पढ़ते हैं, वर्गीकरण करते हैं, तो हेडिंग क्या डालोगे भाई? इंजन का वर्गीकरण। वर्गीकरण। अब इसमें दो दो भागों में इसको बांट सकते हो, ठीक है। पहला क्या है? पहला है आपका सिलेंडर की व्यवस्था के आधार पर, सिलेंडर की व्यवस्था, सिलेंडर की व्यवस्था यानी कि सिलेंडर कैसे अरेंज किए गए हैं, सिलेंडर की व्यवस्था के आधार पर। अब आप कहोगे इसमें आधार पर में कौन कौन सा हो जाएगा, इसमें कौन कौन सा इंजन आ जाएगा, किस प्रकार का। तो पहला है इनलाइन, इनलाइन सिलेंडर इंजन। यहां जहां पर सिलेंडर क्या होंगे, एक लाइन में होंगे। क्या होंगे दोस्त? जहां पर सिलेंडर क्या होंगे, एक लाइन में होंगे। दूसरा है आपका V type engine. V type, V type में क्या होगा, जो इंजन है वो कुछ इस तरीके से लगा होगा। तीसरा है आपका horizontally horizontally opposed engine, horizontally opposed engine. इसमें क्या होगा दोस्त, हॉरिजॉन्टली अपोज्ड इंजन में क्या होगा कि जैसे कि देखो एक सिलेंडर इधर है, ये इसका पिस्टन है, तो दूसरा सिलेंडर कहाँ पर होगा, इधर होगा, और ये इसका पिस्टन होगा, और यहाँ पर बीच में क्रैंकशाफ्ट होगी, दोनों क्या होंगे, इससे जुड़े होंगे। तो इस तरह का जो इंजन होता है इसी तरह एक सिलेंडर, दो सिलेंडर आगे हैं तो दो सिलेंडर क्या होंगे, इसके पीछे होंगे। दो सिलेंडर क्या होंगे, इसके पीछे होंगे। तो यही क्या कहलाता है, हॉरिजॉन्टली अपोज्ड इंजन। और चौथा आपसे क्या पूछेगा, चौथा टाइप क्या है सिलेंडर की व्यवस्था के आधार पर, तो आप कहोगे रेडियल इंजन। कौन सा इंजन दोस्त, रेडियल इंजन। रेडियल इंजन से एक पॉइंट ये याद रखना कि ये कैसा इंजन होता है, ये हाई इफिशियंसी वाला इंजन होता है, हाई इफिशियंट होता है, हाई इफिशियंट होता है। और इसका उपयोग कहां पर किया जाता है, इसका उपयोग एरोप्लेन में किया जाता है। एरोप्लेन यानी कि हवाई जहाज में किया जाता है। कहां पर किया जाता है दोस्त, हवाई जहाज में, क्योंकि इफिशियंट है, ठीक है, सबसे एक्यूरेट इफिशियंट इंजन होता है, इसलिए इसका उपयोग कहां पर किया जाता है दोस्त, हवाई जहाज में किया जाता है। अब इसको समझ गए कि रेडियल इंजन होगा कैसा। जैसे कि मान के चलो यहाँ पर आपको दिख रहा है, चलिए यहीं बता देता हूँ। जैसे कि मान के चलो कोई सर्कल होता है, ये आपका मान के चलो कोई सर्कल है, मान के चलो आपका ये कोई सर्कल है। सर्कल में क्या होती है, जैसे इसका सेंटर है, इसके इधर ले जाओ तो रेडियस होगा, ये रेडियस होगा, इधर ले जाओ तो ये रेडियस, ये रेडियस। तो इसी रेडियस पर यानी कि रेडियली इसी पर आप क्या लगा दो, अगर सिलेंडर लगा दो, ये एक सिलेंडर हो गया, ये दो सिलेंडर हो गया, इसी तरीके से ये तीन सिलेंडर हो गया, इसी तरीके से ये चार सिलेंडर हो गया। यानी कि रेडियली अगर आप क्या कर दो, सिलेंडर लगा दो, तो इस प्रकार का जो इंजन बनता है उसको हम लोग क्या कहते हैं भाई, रेडियल इंजन बोलते हैं। ठीक है, चलो अब ध्यान से समझो दोस्त, अगला जो क्लासिफिकेशन है वो क्या है, वो आप कहोगे ईंधन के दहन के आधार पर, यानी कि फ्यूल कंबस्टन के आधार पर, फ्यूल कंबस्टन यानी कि ईंधन दहन के आधार पर, ईंधन दहन के आधार पर। ठीक है, अब इसी में वही आ जाएगा, ये सारी चीजें आप पढ़ चुके होंगे। इसमें आ जाएगा अंतर्दहन इंजन, अंतर्दहन इंजन, जिसे आप लोग क्या बोलोगे भाई, जिसे आप लोग बोलोगे इंटरनल कंबस्टन इंजन। क्या बोलेंगे दोस्त, इंटरनल कंबस्टन इंजन। और दूसरा आपका क्या होगा, बाह्य दहन इंजन, जिसे क्या बोलेंगे, एक्सटर्नल कंबस्टन इंजन। बाह्य दहन इंजन में हमारा क्या आ जाता है, बाह्य दहन इंजन में हमारा स्टीम इंजन और आपका क्या आ जाता है, जैसे कि स्टीम टरबाइन आ जाता है। ठीक है, स्टीम टरबाइन आ जाता है। और इंटरनल कंबस्टन इंजन में हमारा क्या होता है, इंटरनल कंबस्टन इंजन में पहला हमारा होता है S I engine, S I engine spark ignition engine, जिसे हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं भाई, स्फुलन प्रज्वलन, स्फुलन प्रज्वलन इंजन, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, सी आई इंजन, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त, जिसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं संपीड़न प्रज्वलन, संपीड़न प्रज्वलन। और इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं compression ignition engine. Spark ignition engine हमारा कौन सा होता है दोस्त, तो आप कहोगे स्पार्क इग्निशन इंजन हमारा डीजल इंजन होता है। संपीड़न प्रज्वलन सॉरी स्पार्क इग्निशन इंजन हमारा कौन सा होता है, स्पार्क इग्निशन इंजन हमारा पेट्रोल इंजन होता है। और संपीड़न प्रज्वलन इंजन हमारा कौन सा होता है, डीजल इंजन होता है। Then इसके बाद इसको भी दो भागों में बांटेंगे, कौन कौन सा, एक हो गया आपका टू स्ट्रोक और एक हो गया आपका फोर स्ट्रोक। और इसको भी दो भागों में बांटोगे, एक हो गया आपका टू स्ट्रोक और अगला क्या हो गया फोर स्ट्रोक। ठीक है भाई, तो कुछ इस तरीके से हम लोग कंप्लीट इंजन का जो क्लासिफिकेशन है दोस्त वो क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो यहां पर प्रश्न का उत्तर साठ डिग्री होगा। देखिए कहीं कहीं पर क्या होता है, आठ सिलेंडर अगर इंजन होता है, आठ सिलेंडर अगर इंजन होता है, एट सिलेंडर इंजन, तो ये जो कोण है वो नब्बे डिग्री भी हो सकता है। ध्यान से समझना, अगर एट सिलेंडर जैसे कि सिक्स सिलेंडर इंजन है तो यहां पर साठ डिग्री होगा, ये क्लियर है। लेकिन अगर आठ सिलेंडर इंजन हो सकता, आठ सिलेंडर इंजन हो या उससे ज्यादा हो तो ये जो कोण है ये नब्बे डिग्री भी हो सकता है। हालांकि परीक्षा में आपसे डायरेक्ट यही पूछेगा, सी एन जी इसमें आएगा भैया मेरे दोस्त मेरे सरकार, सी एन जी जो है वो इसी में आएगा, इंटरनल कंबस्टन में, इसी में लिख लो। देखो यार सी एन जी का कोई अलग क्लासिफिकेशन ही नहीं है। सी एन जी के क्या होता है, पेट्रोल इंजन में जो एस आई इंजन है उसी में आता है, इसी में लिख लो पेट्रोल इंजन और सी एन जी लिख लो, सी एन जी, ठीक है। क्योंकि सी एन जी क्या होती है, गैस होती है, और इसको भी स्पार्क प्लग की सहायता से ही जलाया जाता है। क्योंकि आप कैसे कन्वर्ट कर लेते हो, सी एन जी किट लगवाते हो तो उसी पेट्रोल से भी चलती है, सी एन जी से भी चलती है, यानी कि क्या दो इंजन लगा लेते हो, नहीं, इंजनवा तो वही है, बस जब आपको सी एन जी से चलाना होता है तो पेट्रोल की जगह आप सी एन जी गैस cylinder के अंदर डालते हो, स्पार्क करा के उसको जलाते हो। तो सी एन जी वाला भी किस में आएगा, इसी में आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि डीजल इंजन के संबंध में कौन सा कथन सही है, ये आपको बताना है। डीजल इंजनों के संबंध में कौन सा कथन सही है, यानी कि which statement is correct regarding diesel engine, ये आपको बताना है। कनेक्टिंग रॉड पिस्टन और क्रैंकशाफ्ट को जोड़ता है, बताओ भाई।
कनेक्टिंग रॉड क्या करता है? पिस्टन और क्रैंक शाफ्ट को जोड़ता है। क्रैंक शाफ्ट पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड को जोड़ता है क्या? क्रैंक शाफ्ट बताओ पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड को जोड़ेगा? नहीं, पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड को तो गजन पिन जोड़ता है, यानी कि ये वाला गलत हो गया। देखो पहले गलत को एलिमिनेट कर लो, सही खुद मिल जाएगा। अगला है पिस्टन क्या करता है? क्रैंक शाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड को जोड़ता है, यानी कि क्रैंक शाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड के बीच में क्या पिस्टन होता है, तो ये वाला भी गलत हो गया। अगला है ये तीनों अंग परस्पर जुड़े हुए नहीं है, ठीक है, तो ये तीनों अंग यहां से इसका भी कोई उत्तर नहीं है। यहां पे देखो क्या होगा, कनेक्टिंग रॉड, कनेक्टिंग रॉड क्या करता है? पिस्टन को और किसको जोड़ता है? क्रैंक शाफ्ट को जोड़ता है। देखो भाई ये पिस्टन ही तो था, पिस्टन था, पिस्टन से जुड़ा था connecting connecting rod, connecting rod से जुड़ा क्रैंक पिन, क्रैंक पिन से जुड़ा क्रैंक और उसके बाद क्रैंक शाफ्ट। तो कायदे से देखो अगर इस ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो कनेक्टिंग रॉड किसके किसके बीच में लिंक बना रहा है? आप कहोगे पिस्टन के बीच में, और यहां पर क्या है? क्रैंक शाफ्ट, उसके बीच में ये लिंक बनाने का क्या कर रहा है दोस्त? प्रयास कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आपका यहां पर क्या हो जाएगा दोस्त? सही हो जाएगा, ठीक है, ए होगा दोस्त, ए होगा, सी नहीं होगा। क्रैंक शाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड को कहाँ जोड़ा है? क्रैंक शाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड को पिस्टन कहाँ पे जोड़ा है यार? ठीक है, पिस्टन कहाँ पे जोड़ा? पिस्टन क्रैंक शाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड को जोड़ता है, नहीं, क्रैंक शाफ्ट और क्रैंक शाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड को जोड़ने वाला जो अंग है वो क्या है? क्रैंक, क्रैंक है। देखो इसमें क्या है, पिस्टन है, पिस्टन क्रैंक शाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड को, देखो ये क्रैंक शाफ्ट हो गई और ये कनेक्टिंग रॉड हो गई, इन दोनों को आपस में कौन जोड़ा है? तो आप कहोगे क्रैंक जोड़ा है, पिस्टन नहीं जोड़ा है। तो ऑप्शन ए यहां पर क्या होगा? सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है कि जो ब्लीडिंग है वो क्या होती है? जो ब्लीडिंग है दोस्त वो क्या होती है? डीजल में बैठी भारी अशुद्धि को अलग कर देना, खराब डीजल को बाहर निकाल देना, ठीक है, और खराब ल्यूब ऑयल को बाहर निकाल देना, खराब ल्यूब ऑयल को बाहर निकाल देना, और डीजल सिस्टम में फैली हवा को क्या करना दोस्त? बाहर निकाल देना। बताइए इसमें से जो है क्या होगा, ब्लीडिंग क्या होगा? बताइए, बताइए भाई, इसमें जो ब्लीडिंग है वो क्या होगा?
चलिए अब बताइए, ये बोर्ड जो है, बोर्ड का टच जो है इतना मतलब बेहतरीन है कि अगर इस पर थोड़ा सा मक्खी या मच्छर भी जहां बैठ जाएगा ना वहां पे वो क्लिक हो जाएगा, तो उस वजह से ये सारी समस्याएं आती। चलिए अब उत्तर देख लेता हूं। मेरे दोस्त एक बार आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्रश्न का उत्तर देने से पहले जो प्रश्न का नंबर है वो भी लिखा करिए आप लोग, ठीक है। चलिए डी बी सी ए सबका मिक्स उत्तर आ रहा है। तो भाई देखो ब्लीडिंग है, डीजल सिस्टम में फैली हवा को बाहर निकाल देना, यही आपका ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी सही होगा। तो जिन भी बच्चों ने डी उत्तर दिया है उनका उत्तर क्या है, सही है। सिंपल समझो यार, जब ब्लीडिंग मतलब निकालना ही होता है, जैसे कि अगर आपके हाइड्रोलिक सिस्टम में हाइड्रोलिक सिस्टम में हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम है आपका, हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम में भी अगर आपकी क्या आ गई दोस्त, हवा आ गई, हवा आ गई तो उसको भी बाहर निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, उसको भी बाहर निकालने की प्रक्रिया को कहते हैं एयर ब्लीडिंग। क्या कहते हैं, एयर ब्लीडिंग। उसी तरीके से आपका जो डीजल इंजन है उसके फ्यूल फीड सिस्टम में अगर एयर आ जाएगी तो ये फिनोमिना क्या कहा जाएगा, मतलब अगर एयर आ गई, आपसे प्रश्न पूछा गया है दोस्त ध्यान समझना, एयर अगर आपके उसमें सिस्टम में आ गई, कौन से सिस्टम में, डीजल इंजन के फ्यूल फीड सिस्टम में, तो उस फिनोमिना को क्या कहा जाएगा, आप कहोगे उसको एयर लॉक कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा दोस्त, एयर लॉक। और एयर को बाहर निकालने की जो प्रक्रिया है, बाहर निकालने की जो प्रक्रिया है उसको क्या कहोगे, बाहर निकालने की जो प्रक्रिया है इसको आप कहोगे ब्लीडिंग। ठीक है, आ गई आपके सिस्टम में तो क्या दिक्कत हुई, कौन सा ट्रबल शूट हुआ, एयर लॉक हो गया। आपने उसको सही करने के लिए हवा को निकाला तो क्या हो जाएगा दोस्त, ब्लीडिंग हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही है। अब यहाँ पे बताइए डीजल और पेट्रोल इंजन में मुख्य अंतर क्या होता है। देखता हूं इस प्रश्न का उत्तर कौन बच्चा सही दे पाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्त आपके बेसिक को लेकर, ठीक है। और सत्ताईस लोग देख रहे हैं यार, सत्रह लाइक्स हैं, मतलब उठ के चले आए सुबह क्लास देखने, उठ लिए, मेहनत कर लिए, सब कुछ कर लिए, लेकिन लाइक नहीं कर पा रहे हो दोस्त। ठीक है, चल चलिए। और ठीक है यार, जो बच्चे उठ जाते हैं कम से कम सुबह उठते हैं। देखिए पहली चीज ये है कि मैंने खुद अपने ऊपर इसलिए क्लास सुबह रखी, मैं आराम से रख सकता था, नौ बजे रख सकता था, दस बजे रख सकता था, लेकिन अपने ऊपर एक्सेस प्रेशर बनाने के लिए भाई देखो, जब तक आप अपने ऊपर दबाव नहीं डालोगे शरीर काम नहीं करेगा। भाई किसको सोने का मन नहीं करता? अभी तो मौसम इतना बढ़िया चल रहा है कि ना ज़्यादा ठंडी है ना ज़्यादा गर्मी है, किसको सुबह उठने का मन करता है? लेकिन जानबूझ के क्लास सुबह सात बजे लगाई कि क्लास रहेगी तो उठूंगा उठूंगा घंटे दो घंटे पहले तो मेरा दिन ही क्या होगा, मेरी ही प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। ये क्लास में ले पा रहा हूँ, यही बाद में लेता तो बाद में मैं दूसरा काम कर सकता हूँ, सुबह उठ के ये क्लास ले लेता हूँ। ठीक है, चलिए बी उत्तर कुछ बच्चों का आ रहा है और युगल युगल किशोर का उत्तर है सी। ठीक है, चलिए प्रिंस शॉर्ट का उत्तर है बी, संदीप का उत्तर है बी। चलिए जिसका भी उत्तर बी है उसका उत्तर क्या है, सही, और जिसका उत्तर सी है उसका उत्तर क्या है, गलत। देखो भाई यहाँ पर कोई स्ट्रोक दिया ही नहीं कि मैं आ, आप अगर टू स्ट्रोक फोर स्ट्रोक कहता तो आप कहते हो उसमें पोर्ट होता है उसमें वाल होता है, नहीं दिया। अब ध्यान से समझो, यहाँ पे मैंने आपको क्लासिफिकेशन जो बताया था इसमें क्या बताया, स्फुलन प्रज्वलन और संपीड़न प्रज्वलन। संपीड़न प्रज्वलन मतलब क्या, इसमें जो ईंधन को यानी कि डीजल इंजन में जो ईंधन को जलाया जाता है वो कैसे जलाया जाता है दोस्त, हवा के संपीड़ित तापमान से। हवा के यानी कि इसमें लिख लो संपीड़ित हवा के तापमान से। किससे जलाया जाता है, संपीड़ित हवा के तापमान से। संपीड़ित हवा के तापमान से, यानी कि कंप्रेस्ड एयर, कंप्रेस्ड एयर के टेम्परेचर से जो है जलाया जाता है। और जबकि स्फुलन प्रज्वलन एस आई इंजन में या पेट्रोल इंजन में ईंधन को कैसे जलाया जाता है दोस्त, स्पार्क प्लग द्वारा। कैसे जलाया जाता है, स्पार्क प्लग द्वारा। तो यही क्या है, ईंधन को जलाने में ही आपका क्या होता है, मुख्य अंतर होता है। तो कौन सा उत्तर सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगले प्रश्न को बताइए, सेल्फ सर्किट में वायरिंग जलने से बचाने को लगते हैं, यानी कि कौन बताइए, सेल्फ सर्किट में वायरिंग जलने से बचाना कौन बचाता है। ठीक है, सिंपल लिख लो, कौन बचाता है, यहाँ पे इसको प्रश्न लिख लेना। In self circuit wire is used to avoid burning, यानी कि क्या होता है जो वायरिंग जलने से बचाता है सेल्फ सर्किट में, तो आप क्या बताओगे। चलिए चलिए भाई, चलिए देखिए धीरे धीरे बच्चे जो है उठ रहे हैं तो क्लास से जुड़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा पहले नहीं उठ पाएंगे। नींद में कमी नहीं होनी चाहिए और बाकी चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए दोस्त, ठीक है। चलिए फ्यूज नहीं होगा भाई, फ्यूज नहीं होगा, फ्यूज हमारा उसमें होता है जो इलेक्ट्रिक बहुत ज़्यादा मतलब घरों में यूज करते हैं उसमें होता है, यहाँ पे फ्यूज नहीं होता। चलिए अब आपके पास बचे ए ऑप्शन, सी ऑप्शन और आपका बचा डी ऑप्शन। ज्यादातर लोगों का उत्तर बी था जो कि मैंने गलत ही कर दिया। देखो दोस्तों सही उत्तर क्या होगा, सोलेनाइड स्विच, सोलेनाइड स्विच। अब आइए एक फिगर समझाता हूं आपको। देखिए सेल्फ जो है मोटर, जो इंजन है, इंजन को स्टार्ट करने के दो तीन हैं आपके पास। इंजन जो स्टार्ट करने की विधियां हैं, इंजन स्टार्ट करने की विधियां वो क्या है, इंजन स्टार्ट तीन तरीके से कर सकते हैं। पहला है मैनुअली। मैनुअली वाला कहां पर देखा होगा, जो शादी वादी में जनरेटर होता है क्या करता है, हाथ से घुमाता है, वही क्या है मैनुअली। या मोटरसाइकिल के आप देखो जिसमें सेल्फ नहीं होता, जिसमें किक लगा होता है, वही है क्या मैनुअली। दूसरा है क्या सेल्फ स्टार्ट, सेल्फ दूसरा है आपका self starter motor, self starter motor, ठीक है। और तीसरा है by a small auxiliary engine, small auxiliary gasoline engine, gasoline engine, ठीक है। अब देखो क्या होता है भाई, जब बहुत बड़ा इंजन होता है, बहुत बड़े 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 इंजन होते हैं, तो वो आप सेल्फ मोटर उतना पावर नहीं दे पाएगी कि उसको स्टार्ट कर सके। तो उसको स्टार्ट करने के लिए छोटा सा इंजन प्रयोग करते हैं कि भाई वो इंजन उसको घुमाएगा, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो है वो बड़ा वाला जो इंजन है वो स्टार्ट होगा। अब ध्यान से समझो मेरे दोस्त, एक फिगर आराम आराम से पढ़ा रहा हूं विथ फिगर विथ सारी चीजें जो भी आपको समझा सकता हूं, तो आपको नहीं घबराना है कि भाई इतना टाइम कैसे लग रहा है, क्योंकि हमारा ए एल पी का स्पेशल टारगेट है। आप किसी एग्जाम की तैयारी करें आप ले सकते हैं, लेकिन टारगेट स्पेशल कौन सा है, चालू हो जाएगा दोस्तों जल्दी ही, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रीशियन का भी बैच जल्दी ही चालू हो जाएगा, परेशान मत हो दोस्त, थोड़ा सा वेट करो, हो जाएगा आपका। देखो अब मैं आपसे कहूं भाई, ये है आपकी सेल्फ स्टार्टर मोटर। क्या है दोस्त, ये है आपकी सेल्फ स्टार्टर मोटर। इसमें वही जो कार्बन ब्रश वगैरह है ये सब अपना लगे हुए हैं, ठीक है। अब देखो ये सेल्फ स्टार्टर मोटर के इधर ऊपर एक सेक्शन होता है, जो किस जो किसका सेक्शन होता है दोस्त, सोलेनॉइड का सेक्शन होता है। इसमें क्या लगा होता है, इसमें एक कॉन्टैक्ट डिस्क और एक प्लंजर लगा होता है। ध्यान से समझना, जो भी बता रहा हूं मैं बहुत बढ़िया आपको चीजें बता रहा हूं। देखो इस तरीके से ये यहां पर आगे ले जाओगे तो ये है आपका ओवर रनिंग क्लच, ये है आपका बेंडिक्स पिनियन, और ये क्या है आपकी भाई, ये है आपकी फ्लाई व्हील, और फ्लाई व्हील पर क्या कटा है दोस्त, रिंग गियर। ठीक है, फ्लाई व्हील पर क्या कटा है, रिंग गियर। तो ये कुछ इस तरीके का जो स्टार्टिंग सिस्टम का क्या होता है भाई, अरेंजमेंट होता है। ध्यान से समझो, सारे पार्ट्स को देखो। ये तो आपकी क्या हो गई, मोटर हो गई, मोटर। अब मोटर में इधर फील्ड वाइंडिंग ये सब सारी चीजें होगी, ठीक है। यहाँ पर ये वाला जो पार्ट है यही क्या होता है, सोलेनॉइड, जो कि अभी आपने यहाँ पर देखा सोलेनॉइड स्विच। यही वाला जो पार्ट है ये वाला, यही क्या है दोस्त, यही है आपका सोलेनॉइड स्विच। इसमें भी क्या होता है, इसमें भी इस तरीके की वाइंडिंग वगैरह होती है। सबसे पहले इसका नाम लिख लो, सोलेनॉइड स्विच, सोलेनॉइड या सोलेनॉइड स्विच भी इसको बोलते हैं। अब देखो यहां से ये जो है कनेक्टेड रहता है मोटर के साथ। ध्यान से समझना मेरी बात को दोस्त, ध्यान से समझना, तो समझाना चाह रहा हूँ। एक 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 घंटा लगता है इन सारी चीजों को डिटेल में समझाने में, लेकिन बहुत ही शॉर्ट में आपको अच्छे से समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। और सोलेनॉइड में जो करंट आती है वो कहाँ से आती है दोस्त, बैटरी से आती है, बैटरी से। क्योंकि मोटर किससे चलेगी, मोटर किससे चलेगी भैया ये बताओ। तो मोटर आप कहोगे चलेगी सर बैटरी से। बैटरी ने करंट दिया किसको, सोलेनॉइड को। जब सोलेनॉइड में करंट आया तो इसकी जो वाइंडिंग है इसमें क्या हुआ, मैग्नेट क्रिएट हुआ। और जब मैग्नेट क्रिएट हुआ, मैग्नेट जब क्रिएट होगा दोस्त तो ये क्या होगा, ये जो यहां पर ये इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं contact disc. Contact disc, contact disc को क्या करेगा दोस्त, इधर की तरफ खींचेगा। जैसे ही कॉन्टैक्ट डिस्क मान के चलो इधर की तरफ आएगा, ध्यान से समझना, कॉन्टैक्ट डिस्क इधर की तरफ आएगा तो यहाँ पे ये पिवट वाला सिस्टम है। देखो ध्यान से समझो, अगर कोई चीज इधर जा रही है और ये वाला सेक्शन भी इससे जुड़ा हुआ है तो ये ऐसे जाएगा कि नहीं, ध्यान से देखो। अगर ऐसे आप ये कोई चीज ऐसे लगी हुई है, यहाँ पे बीच में क्या है, पिवट है, मतलब वो घूम सकती है इसके इधर उधर, निकलेगी नहीं लेकिन घूम सकती है उसके राउंड। तो ये ऐसे है, जब यहाँ पे चुंबक बना, यहाँ पे चुंबक बना, कॉन्टैक्ट डिस्क इधर आया तो ये वाला पार्ट कैसे होगा, बाहर की तरफ जाएगा। और जब बाहर की तरफ जाएगा तो ये वाला जो पार्ट है इसको हम लोग बोलते हैं बेंडिक्स पिनियन। क्या बोलते हैं दोस्त? Bendix pinion. और जब ये वाला पार्ट इधर जाएगा तो बेंडिक्स पिनियन उधर जाएगा। बेंडिक्स पिनियन किससे मिल जाएगा दोस्त? ये जो फ्लाई व्हील पर रिंग गियर कटा है, यहां पर ये क्या कटा है, रिंग गियर। रिंग गियर किस पर होता है यह भी प्रश्न पूछा जाता है। तो रिंग गियर किस पर होता है, तो आप कहोगे फ्लाई व्हील पर। तो ये क्या होगा, जब बेंडिक्स पिनियन इधर इससे मिल गया, ठीक उसी समय क्योंकि कॉन्टैक्ट डिस्क यहां पर आया, यहां पे मिला, तो यहां से करंट का फ्लो कहां पर होने लगा, मोटर में। तो ये जैसे ही इधर आया तो बेंडिक्स पिनियन और रिंग गियर एक दूसरे में आपस में मिल गए। मिल गए का मतलब अगर बेंडिक्स पिनियन घूमेगा तो आपका रिंग गियर जो फ्लाई व्हील है, फ्लाई व्हील भी घूमेगा। फ्लाई व्हील किससे कनेक्टेड है, क्रैंक शाफ्ट से। क्रैंक शाफ्ट किससे कनेक्टेड है, क्रैंक पिन से। क्रैंक पिन किससे कनेक्टेड है भैया, कनेक्टिंग रॉड से। और कनेक्टिंग रॉड किससे कनेक्टेड है, पिस्टन से। यानी कि अगर हमारा फ्लाई व्हील घूमेगा तो पिस्टन मोशन करेगा, और जब पिस्टन मोशन करेगा तो क्या हो जाएगा दोस्त, इंजन स्टार्ट हो जाएगा। तो अब जैसे ही ये इधर आया, ये बेंडिक्स पिनियन और फ्लाई व्हील का रिंग गियर मिला, और करंट का फ्लो भी, करंट पर देखो पहले कहाँ आ रहा था, करंट पहले सोलेनाइड स्विच में आ रहा था। करंट जब ये ये इससे टच हुआ तो करंट भी कहां पर जाने लगा, मोटर में, और मोटर स्टार्ट हो गई। मोटर ने क्या कर दिया, फ्लाई व्हील को घुमा दिया, और आपका जो इंजन है वो क्या हो गया दोस्त, स्टार्ट हो गया। समझे भाई, समझे भाई, जो इंजन है स्टार्ट हो गया। अब प्रश्न क्या पूछता है, प्रश्न ये पूछा एक बार परीक्षा में कि इंजन को इंजन को स्टार्ट करने के लिए इंजन को स्टार्ट करने के लिए क्या करना होता है भाई, फ्लाई व्हील को, क्योंकि इंजन को स्टार्ट करना है, फ्लाई व्हील को घुमाना है। तो आपसे प्रश्न पूछा कि इंजन को स्टार्ट करने के लिए फ्लाई व्हील को कम से कम कम से कम कितने आर पी एम पर, कम से कम कितने आर पी एम मतलब रिवॉल्यूशन पर मिनट आर पी एम पर घुमाना चाहिए, घुमाना चाहिए। ये प्रश्न आपसे पूछा है। अगर किसी बच्चे को उत्तर पता है तो बताओ भाई, मैं जान जाऊंगा कि आप लोग बहुत ही शानदार तरीके से अपनी पढ़ाई कर रहे हो और सारी चीजों को समझ रहे हो। बताओ भैया अगर किसी को पता है तो।
चलिए कुछ भी दो यार, कुछ भी गलत सही जवाब तो दो, थोड़ा सा इंटरेक्शन रखो, थोड़ा सा इंटरेक्शन आप लोग रखिए, क्योंकि जो मैं प्रश्न पूछ रहा हूँ उसके उत्तर तो आप लोग दे रहे हैं, लेकिन जो फैक्ट्स मैं बता पा रहा हूँ उसका जवाब आप लोग नहीं दे पा रहे हैं, ठीक है। चलिए तो कुछ तो बताओ दोस्त, किसी को अगर पता है कुछ भी कि कितने आर पी एम पर, कितने आर पी एम पर कम से कम, ज्यादा तो मतलब आप कितना भी घुमाओ चल जाएगा, लेकिन कम से कम जो ये फ्लाई व्हील है उसको कितने आर पी एम पर घुमाना होगा। ये फिफ्टीन is to one है दोस्त, तो ये तो आप रेशियो बता रहे हो इसका। मान के चलो अगर इसका डायमीटर एक है तो इसका क्या होगा, पंद्रह होगा। ये आप रेशियो बता रहे हो इनके डायमीटर का, ठीक है, या इनके व्यास का, ठीक है। चलिए युगल किशोर प्रधान का उत्तर है सोलह सौ, अंकुश का उत्तर है एक हजार, सुजान मुह सुजान का उत्तर है सौ से दो सौ। यही उत्तर थोड़ा सा आसपास लग रहा है, बाकी जितने सोलह सौ, एक हजार, बारह सौ, छह सौ से आठ सौ, सब क्या है, गलत है। तो यहाँ पर देखो आर पी एम पर घुमाना चाहिए, तो आप इसको कह सकते हो सौ आर पी एम, कम से कम कितने आर पी एम, सौ आर पी एम। ज्यादा इससे हो सकता है दो सौ, तीन सौ हो सकता है, लेकिन मैंने यहाँ पर क्या पूछा कि कम से कम कितने आर पी एम पर, कम से कम कितने आर पी एम आप घुमाओगे तो इंजन स्टार्ट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा दोस्त, सौ आर पी एम हो जाएगा, ठीक है, सौ आर पी एम हो जाएगा। एक लोग तो बता दिए सक्सेस पॉइंट दो सौ से दो हज़ार, ठीक है भैया, ये दो हज़ार तो स्पीड से तो इंजन ही घूमता है, ठीक है। चलिए देखो अब यहाँ पर वही प्रश्न आ गया उसी फिगर से। यहाँ पर पूछा कि सेल्फ स्टार्टर में ड्राइव मैकेनिज्म रिंग गियर के साथ। अब देखो ध्यान से समझो, आपसे क्या पूछा कि सेल्फ स्टार्टर में जो ड्राइव मैकेनिज्म है, भाई ये क्या है, ये पूरा ड्राइव मैकेनिज्म ही तो है, ये रिंग गियर के साथ कैसे इसका संबंध होता है? क्या ये जब परमानेंटली फ्लाईव्हील के साथ जुड़ जाता है, क्या परमानेंटली डिस्कनेक्ट होता है? नहीं यार, ये क्या करता है, self starter drive mechanism ring gear के साथ जुड़ता और टूटता है, यानी कि ज्वाइंस होता है और ब्रेक होता है, जुड़ता है और फिर क्या होता है, अलग होता है। क्यों? क्योंकि भैया इसका जो काम है दोस्त, इसका जो काम है वो इंजन को स्टार्ट ही करना तो है, उससे हमेशा के लिए कनेक्ट थोड़ी रहेगा। जैसे ही देखो आप यहाँ पर करंट दोगे, यहाँ पर ये मेश होगा, फ्लाई व्हील को घुमाएगा, और जैसे ही आपका इंजन स्टार्ट होगा वैसे ही यहाँ पे एक कंपोनेंट है over running clutch. Over running clutch, ये मतलब पता लगा लेगा भैया कि जो हमारा इंजन है अब स्टार्ट हो चुका है। तो ये क्या करेगा, इस बेंडिक्स पिनियन को इस फ्लाई व्हील के साथ से क्या कर लेगा, अलग कर लेगा। फिर आपने मान के चलो कोई आपकी गर्लफ्रेंड दिख गई, वहां आपने क्या कर लिया, वहां आपने अपना वाहन रोक लिया, उससे पूछने के लिए हालचाल कैसी हो, कहाँ जा रही हो, ठीक है, और कुछ खाओगे पियोगे तो नहीं। फिर क्या हुआ, फिर आप हालचाल लेके फिर आपने इंजन स्टार्ट करने का प्रयास किया, तो फिर क्या किया, फिर इसके बाद ये दोनों टच हो गए, फिर उसके बाद जब इंजन स्टार्ट हो गया तो फिर ये अलग हो गया। तो संबंध है इनका कैसा है, जुड़ता रहता है, यानी कि कनेक्ट होता है और डिस्कनेक्ट होता है, जिसे आप कह सकते हो ज्वाइन होता है, ब्रेक होता है। तो कौन सा उत्तर यहाँ पर सही होगा? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा। कीप गेटिंग मिलता रहता है हमेशा, नहीं, कभी नहीं मिलता, ये भी गलत है। इनमें से कोई नहीं, ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? Joints and breaks, connect and disconnect. आगे बढ़ते हैं। सेल्फ स्टार्टर प्रयोग करने पर क्या होता है भाई बताओ? जो सेल्फ स्टार्टर है अगर आप उसको प्रयोग करोगे तो क्या होगा? इसका उत्तर दो दोस्त कि सेल्फ स्टार्टर सेल्फ स्टार्टर जो प्रयोग करने पर क्या होता है? तो आप कहोगे जो हेडलाइट है वो क्या हो जाती है, धीमी हो जाती है दोस्त। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जब सेल्फ स्टार्टर आप लेते हो तो पूरी करंट जो है, ज्यादातर करंट किसको जाती है, सेल्फ स्टार्टर मोटर को जाने लगती है। बैटरी की जो करंट है वो सेल्फ स्टार्टर मोटर को जाने लगती है। अब आप कहोगे सर हमारा तो वाहन स्टार्ट ही नहीं है तो लाइट कैसे जलेगी? भाई वो नया आधुनिक वाला वाहन, पहले हम लोग क्या होता था कि पुरानी गाड़ी है उसकी बैटरी खराब हो गई, बैटरी बदलवाए नहीं, तो जब तक स्टार्ट नहीं होगा तब तक हेडलाइट नहीं जलेगा। लेकिन क्या है कि बैटरी जैसे पहले से आपकी चार्ज है, आपने हेडलाइट जला रखी है, इंजन आपका स्टार्ट नहीं है। अब जब इंजन को स्टार्ट करोगे तो हेडलाइट पहले क्या होगी, धीमी होगी। क्यों? क्योंकि बैटरी से जो करंट है वो किसको जाने लगा, सेल्फ स्टार्टर मोटर में, तो क्या हो जाती है भाई, धीमी होती है। ठीक है, नाइन का ए कैसे होगा यार? सेल्फ स्टार्टर अगर आप प्रयोग करोगे तो हेडलाइट तेज कैसे हो जाएगी दोस्त? तेज जब होगी जब आप एक्सेलरेटर प्रयोग करोगे, क्योंकि एक्सेलरेटर जब आप प्रयोग करोगे तो एक्सेलरेटर प्रयोग करने से क्या होता है, इंजन का आर पी एम, देखो यहां से एक जब तेज होने का क्या लिखोगे, तेज होने में लिखोगे जब क्या प्रयोग करते हैं, एक्सेलरेटर। ठीक है, एक्सेलरेटर जब प्रयोग करते हो तो एक्सेलरेटर जब प्रयोग करते हो तो क्या होती है, इंजन की आर पी एम बढ़ती है। और इंजन की जब आर पी एम बढ़ेगी तो जो भी अल्टरनेटर या डायनेमो है वो भी क्या होगा, तेजी से घूमेगा। जब तेजी से घूमेगा तो ज्यादा करंट देगा, तब हमारी हेडलाइट तेज होगी। और जब आप सेल्फ स्टार्टर का प्रयोग कर रहे हो तो आप खुद क्या कर रहे हो, बैटरी से करंट लेके मोटर को दे रहे हो, तो हेडलाइट पर प्रभाव पड़ेगा, वो धीमी हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। बैटरी को अलग करते समय क्या पहले खोलते हैं? मैंने आपको अभी दो तीन क्लास पहले बैटरी को विस्तृत रूप से फिगर के साथ समझाया था कि भाई पॉजिटिव प्लेट क्या होती है, निगेटिव प्लेट क्या होती है, सेपरेटर क्या होता है, उसका कंटेनर किसका बना होता है, उसमें जो इलेक्ट्रोलाइट भरा होता है वो क्या होता है, टर्मिनल कौन कौन से होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, निगेटिव होते हैं। अब मान के चलिए आप थोड़ी पुराने बच्चे हैं, जैसे कि हम लोग थे तो दो हज़ार ग्यारह में वर्ल्ड कप आता था, तो दो हज़ार ग्यारह का जो वर्ल्ड कप है भाई हम लोगों ने वो बैटरी से देखा है। तो बैटरी क्या करते थे, बैटरी पचास रुपए की किराए पे बैटरी लाते थे। फिर क्या होता था कि जैसे कि अगर पता चला ड्रिंक उंक हो गया, दस मिनट मैच नहीं आएगा, या कोई बोरिंग पारी पारी चल रही, चौके छक्के नहीं लग रहे हैं, तो बैटरी को क्या कर दिया, अलग कर दिया। अब अगर मान के चलो आप अगर उसी समय के बच्चे हो तो भी, नहीं हो तो भी ये बताओ कि अगर बैटरी को आप मान ले कहीं कनेक्ट किए हो टीवी से, ब्लैक एंड व्हाइट से, अब उसको खोलना है तो सबसे पहले कौन सा टर्मिनल, अब ऐसा तो है नहीं दोनों एक साथ ऐसे निकालो, ऐसा तो पॉसिबल है नहीं, पॉसिबल है लेकिन फिर मतलब हर आदमी तो ऐसा नहीं कर सकता एग्जैक्ट टाइम पे दोनों निकालो, नहीं। तो यहाँ पर बैटरी को अलग करते समय कौन सा टर्मिनल पहले खोलते हैं ये बताओ भाई। कूपन कोड एक्सपायर्ड है दोस्त, कूपन कोड एक्सपायर्ड है। जो ट्रैक्टर मैकेनिक ट्रेड के बच्चे हैं उनको मैं कह दूं भाई उनका सिलेबस सेम है, diesel mechanic जैसा सब कुछ सेम है, और कुछ पार्ट एम एम बी के भी हैं। तो मैं उनको यही सलाह दूंगा कि जो ट्रैक्टर मैकेनिक के बच्चे हैं वो एम एम बी वाला कोर्स जो है कर लें, उनका दोस्त काम हो जाएगा। क्योंकि दोस्त बाकी आपको ही पता है कि ट्रैक्टर मैक्टर ट्रैक्टर मैकेनिक कोई नहीं पढ़ाएगा, मैं भी नहीं पढ़ा पाऊंगा दोस्त, क्योंकि उसमें बहुत कम लड़के रहते हैं, दो चार पांच लड़कों के लिए पूरा कोर्स कोई नहीं पढ़ा पाएगा दोस्त, मजबूरी है। नहीं तो अगर कुछ भी बच्चे होते, सौ बच्चे भी हो जाए तो मैं ट्रैक्टर मैकेनिक का अलग से कोर्स करा दूं, लेकिन दोस्त नहीं हो पाते उसमें बच्चे, जिसके कारण उसका कोर्स हम लोग अलग से नहीं करा सकते, मजबूरी है, संसाधनों की कमी है। क्योंकि हमारे पास भी अगर कुछ अब आप फीस नहीं आएगी, कुछ संसाधन नहीं होंगे, तो हम कहाँ से लोगों को सैलरी दे पाएंगे, कहाँ से क्लास करा पाएंगे। तो दोस्त ये हमारी मजबूरी है। लेकिन जो ट्रैक्टर मैकेनिक के बच्चे हैं उनको मैं सलाह दूंगा, उनका सिलेबस मैंने देखा है, क्योंकि मेरे पास अगर एक भी कोई कमेंट आता है तो मैं कोशिश करता हूँ भाई कि इसकी समस्या को दूर कर सकूँ। तो ट्रैक्टर मैकेनिक का जो सिलेबस है वो सारा कुछ इंजन वगैरह भी है उसमें, और जो ट्रांसमिशन से रिलेटेड भी कुछ टॉपिक उसमें है। तो ट्रैक्टर मैकेनिक वाले बच्चे अगर एम एम बी वाला कोर्स पूरा कंप्लीट कर लेते हैं तो उनका काम हो जाएगा, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ट्रैक्टर मैकेनिक वाले बच्चे एम एम बी का कोर्स कर लेते हैं तो उनका काम जो है हो जाएगा, ठीक है। एम एम बी का कूपन कोड दोस्त एक्सपायर हो चुका है, कोई कूपन कोड नहीं है। कूपन कोड पांच फरवरी तक था बस, ठीक है, पांच फरवरी तक कूपन कोड था। अब आपको जो फीस है टू नाइनटी नाइन वही पे करनी, ठीक है। चलिए एक बार फिर से चलवा दीजिए। क्या भैया क्या चलवा दे? नहीं भाई अब नहीं चलवा सकते, तो फीस ही यार वैसे इतनी कम है। तो सबसे पहले आप क्या खोलते हो, निगेटिव टर्मिनल। फीस यार इतनी कम कर दिया दोस्त, इतनी कम कर दिया फीस, क्या चाहते हो, जान लोगे क्या? ठीक है चलो अब देखिए यहाँ पर क्या है कि स्टार्टिंग मोटर के इंजन को प्रचालित ना कर पाना इनमें से कौन सा दोष है। यानी कि जो स्टार्टिंग मोटर है वो इंजन को नहीं चला पा रही, तो भाई क्या है, पहली बात तो बैटरी डेड है, तो कहाँ से उस जो चला ही नहीं पाएगी, करंट ही नहीं दे पाएगी। संयोजन संबंधी यानी कि कंजक्शन या कनेक्शन आप इसको लिख सकते हो, कनेक्शन आपके जो लूज कनेक्शन है, कनेक्शन जो है वो सही नहीं है, वायरिंग आपकी सही नहीं है, तो ये सभी क्या है, अगर स्टार्टिंग मोटर आपकी इंजन को नहीं चला पा रही है तो इनमें से कोई दोष हो सकता है, ठीक है, इनमें से कोई दोष हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
थर्मोसाइफन कूलिंग प्रणाली में पानी के सर्कुलेशन किसके द्वारा होता है, बताओ भाई। अब मैंने आपको बताया था कि भाई जो वाटर कूलिंग सिस्टम होगा, वाटर कूलिंग सिस्टम में दो तरह का सिस्टम होता है, एक थर्मोसाइफन और दूसरा होता है थर्मोस्टैटिक। थर्मोस्टैटिक वाले को ही हम लोग पंप सिस्टम भी कभी कभी बोलते हैं, क्योंकि उसमें पंप का उपयोग किया जाता है। तो थर्मोसाइफन में जो पानी का सर्कुलेशन होता है वो पानी के घनत्व में बदलाव के कारण होता है, यानी कि change in density of water. मतलब भाई ये है, देखो जैसे कि गर्म पानी है, गर्म पानी क्या होगा, हल्का होगा, हल्का होकर ऊपर की तरफ उठेगा, हल्का होकर क्या होगा दोस्त, ऊपर की तरफ उठेगा और धीरे धीरे ऊपर उठेगा तो उसके बाद कहाँ पर जाएगा, रेडिएटर में। रेडिएटर में फिर ऊपर से नीचे की तरफ आएगा, धीरे धीरे ठंडा होगा और ठंडा पानी फिर यहाँ से नीचे से क्या हो जाएगा, आपका वाटर जैकेट में आ जाएगा। क्योंकि ये थर्मोसाइफन कूलिंग प्रणाली जो सिस्टम होता है इसके पानी का सर्कुलेशन बहुत ही लो होता है और इसकी जो एफिशिएंसी होती है दोस्त बहुत ही कम होती है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका थर्मोसाइफन कूलिंग प्रणाली में रेडिएटर से पानी के बहने की दिशा क्या होती है। मैंने अभी आपको बताया ऊपर से नीचे की तरफ, चाहे थर्मोस्टैटिक सिस्टम हो चाहे आपका थर्मोसाइफन सिस्टम हो, दोनों में जो पानी का बहाव होता है कैसा होता है, ऊपर से नीचे की तरफ, यानी कि the direction of flow of water from the radiator of thermosiphon cooling system is क्या होगा दोस्त, टॉप से बॉटम होगा, ऊपर से नीचे की तरफ। देखो ये रेडिएटर का अपर टैंक होता है, इसमें क्या लगी होती है भाई, ट्यूब्स लगी होती हैं, और ये आपका क्या होता है, नीचे वाला टैंक होता है। पानी का फ्लो कैसा होता है, ऊपर से नीचे की तरफ होता है। ठीक है, चलिए बहुत शानदार, सभी का उत्तर यहाँ पर सही है। हाँ, बारह की डिग्री एक सौ अस्सी, नहीं यार यहाँ पे अस्सी कहाँ, इसमें कहाँ थर्मोसाइफन में थर्मोस्टेट कहाँ प्रयोग होगा, थर्मोस्टेटिक सिस्टम में जो थर्मोस्टेट प्रयोग होगा वहां पर अस्सी डिग्री होगा। अगला है देखिए, एक इंजन कूलिंग प्रणाली में एक थर्मोस्टेट का कार्य क्या होता है भाई, तो यह कूलेंट को उबलने से रोकता है, नहीं। कूलेंट को उबलने से कौन रोकता है, कूलेंट को उबलने से कौन रोकता है भाई, बताया हूं एक दो क्लास पहले। कूलेंट को उबलने से रोकता है आपका प्रेशर जो कैप होता है, प्रेशर जो कैप होता है ये क्या करता है दोस्त, कूलेंट को उबलने से रोकता है। यह बॉइलिंग पॉइंट को बढ़ाने के लिए पद्धति को प्रेशराइज करता है, नहीं दोस्त। इससे ड्राइवर कूलेंट का तापमान जान सकता है, नहीं। अब बचा ऑप्शन कौन सा कि भैया यह इंजन को शीघ्रता से गर्म होने देता है। जैसे कि आप ये मतलब कहना ये चाह रहा है कि ठंड के दिनों में हाँ बिल्कुल ले सकते हैं भाई, कोर्स आप कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं मुकेश जी, कोर्स आप कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। जो क्लासेज एक दो हुई हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगी, बाकी क्लास के आप हमारे साथ लाइव जुड़ जाना, लाइव देख लेना, ठीक है। चलिए, तो एक इंजन कूलिंग प्रणाली में थर्मोस्टेट का क्या कार्य होता है? तो भैया जब थर्मोस्टेट क्या करेगा, अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड को जज करेगा, अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक के पानी को ही ठंडा होने के लिए भेजेगा, उससे कम पानी को ठंडा होने के लिए नहीं भेजेगा। तो क्या होगा इससे? इससे होगा ये भाई कि यह इंजन को शीघ्रता से गर्म होने देगा। गर्म होने का मतलब ये नहीं कि ओवर हीटेड, यानी कि उसके जल्दी से उसके ऑपरेटिंग टेम्परेचर पर जाने में क्या करेगा, मदद करेगा। तो ऑप्शन बी आपका क्या होगा, सही होगा। अगला है, जब इंजन गर्म होता है तो प्रेशर कैप को निकालते समय अधिक सावधानी अपनाने की आवश्यकता होती है, क्योंकि अधिक सावधानी क्यों अपनाने की आवश्यकता होती है दोस्त? क्योंकि सील खराब हो सकती है, नहीं। झुलसने का जोखिम रहता है, बिल्कुल सही है। जैसे कि आपने अब प्रेशर कैप है, प्रेशर कैप मैंने बताया कि प्रेशर को बढ़ाता है, अंदर का जो प्रेशर है रेडिएटर के अंदर का प्रेशर उसको बढ़ाता है ताकि पानी उबलने ना पाए जल्दी, पानी क्या हो पाए, उबलने ना पाए। कि पानी उबलेगा नहीं तो स्टीम नहीं बनेगी, और जब स्टीम नहीं बनेगी तो पानी का सर्कुलेशन सही रहेगा। लेकिन अब मान के चलो जब इंजन गर्म है, सिंपल सी बात है, तो उसके अंदर जो रेडिएटर के अंदर प्रेशर बना हुआ है, अब आप गए आपने उसकी प्रेशर खोल दिया तो अंदर जो भी गर्म पानी है वो आपके ऊपर आ सकता है प्रेशर के साथ, या अगर थोड़ी मोड़ी भाप बनी है तो वो आपके साथ प्रेशर के साथ आ सकती है। तो यही है, जब इंजन गर्म हो तो प्रेशर कैप को नहीं निकालना चाहिए या निकालते समय सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि क्या है भाई, झुलसने का जोखिम रहता है, यानी कि there is a risk of scald. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, कूलेंट में एंटीफ्रीज सॉल्यूशन को जोड़ने का अर्थ क्या है? तो भैया देखो, ये सारी चीजें कुछ बता चुका हूं आपको। कूलेंट में यानी कि जो वाटर कूलिंग सिस्टम है उसमें एंटीफ्रीज सॉल्यूशन क्यों क्यों डाला जाता है दोस्त? तो आप कहोगे कि यह कूलेंट को जमने से रोकता है, ताकि जब आप जाओ कश्मीर अपनी वाइफ के साथ नौकरी वोकरी लगने के बाद अपनी कार लेकर, तो वहां पे एंटीफ्रीज जो आपके सिस्टम में पड़ा रहना चाहिए, ताकि क्या हो दोस्त, ताकि आपका वहां पर पानी जो रेडिएटर का पानी है वो जम ना जाए, क्योंकि जम जाएगा सारा मजा खराब। ठीक है, चलो। नहीं भाई, डीजल का भी नोट्स अवेलेबल नहीं है दोस्त, डीजल का नोट्स अभी अवेलेबल नहीं है। चलिए, इंजन कूलिंग प्रणाली में वाटर पंप को इंजन ब्लॉक तक किस पंप द्वारा पंप करता है? भैया किस फोर्स द्वारा पंप करता है? तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। शायद ये प्रश्न हो चुके हैं पहले। इंजन कूलिंग प्रणाली में जो वाटर पंप पानी को इंजन ब्लॉक तक कैसे किस किस फोर्स द्वारा क्या करता है, फोर्स करता है? तो आप कहोगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। और आपसे पूछे पंप कौन सा लगा होता है, तो भैया सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा रहा है, तो कौन सा पंप लगा होगा? सेंट्रीफ्यूगल पंप ही आपका क्या होगा, लगा होगा, सेंट्रीफ्यूगल पंप। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि थर्मोस्टेट वाल्व लगभग कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर खुलना शुरू होता है? भाई बीस बार बता चुका हूं इसके पहले भी कि थर्मोस्टेट जो वाल्व है वो अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पर खुलना शुरू होता है, और अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड से पानी का टेम्परेचर अधिक हुआ तो रेडिएटर में ठंडा होने के लिए भेजेगा, नहीं तो बाईपास वे के द्वारा पुनः उसको कहां पर सर्कुलेट कर देगा, वाटर जैकेट में सर्कुलेट कर देगा। ठीक है भाई, तो यहां पर क्या हो जाएगा, अस्सी डिग्री। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है कि थर्मोस्टेट का उद्देश्य इंजन को रखना होता है। अब इस ऑप्शन में देखो, वहां पर क्या था भैया, वहां पर था इंजन को जल्दी गर्म होने की अनुमति देना। यहाँ पे क्या पूछा कि थर्मोस्टेट का उद्देश्य इंजन को क्या रखना होता है, बताइए। कुछ लड़के कंफ्यूज होंगे इसमें, मुझे पता है। उन्नीस का उत्तर बताइए दोस्त, उन्नीस का उत्तर बताइए। हाँ चलिए, अंकुश कुमार, विश्वजीत, प्रिंस, सभी का उत्तर सही है। अस्सी डिग्री है भाई, अस्सी डिग्री होगा। उन्नीस नंबर प्रश्न का उत्तर बताओ दोस्त। ठीक है, चलिए डी उत्तर दे रहे हैं, बी उत्तर दे रहे हैं, उन्नीस का बी। ठीक है, चलिए, यही तो मैं कहना चाह रहा हूँ भाई, यही तो मैं कहना चाह रहा हूँ कि यही तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। थोड़ा गर्म रखना नहीं दोस्त, इंजन को निश्चित तापमान पर रखना। वहां पर वो ऑप्शन था कि गर्म होने की अनुमति देना, जल्दी गर्म होने की अनुमति देना स्टार्टिंग के बाद, तो वहां पे क्या था, वो ऑप्शन सही था। लेकिन थर्मोस्टेट का मैंने आपको बताया है कि थर्मोस्टेट का उद्देश्य इंजन को क्या रखना होता है, ज्यादा ना ठंडा होने दे ना ज्यादा गर्म होने दे। तो एक निश्चित तापमान पर, यानी कि एक ऑपरेटिंग टेम्परेचर पर, सर्टेन टेम्परेचर, या इसी को क्या बोल सकते हैं दोस्त, इंजन का ऑपरेटिंग टेम्परेचर। क्या बोल सकते हैं, इंजन का ऑपरेटिंग टेम्परेचर। इस ऑपरेटिंग टेम्परेचर पर इसको रखना, यही क्या होता है, थर्मोस्टेट का कार्य होता है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। और अंतिम प्रश्न है कि हैक्सा ब्लेड का बार बार ढीला हो जाना क्या कहलाता है? बार बार ढीला हो जाता है किसके कारण?
तो भाई बताओ, ब्लेड खींच जाने के कारण, ब्लेड की पिच का सही चुनाव न होने के कारण, विंग नट की चूड़ियां घिस जाने के कारण और शीतक का प्रयोग ना करने के कारण। ठीक है, डी सही है भैया। किसमें डी सही है? हाँ डी सही है इसमें। अब देखिए यहां पर क्या होगा, तो बताओ भाई विंग नट की अगर थ्रेड घिस जाएगी तो वो काम ही नहीं करेगा, तनाव ही नहीं दे पाएगा, तो बार बार जो आपका ब्लेड है वो क्या हो जाएगा, ढीला हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। भाई अगर एक बार क्लास आपको अच्छी लगी हो तो एक बार थम्स अप कर दो कि क्लास भाई सही लगी, और लाइक भी कर देना, ठीक है। और जिन लोगों ने नहीं ज्वाइन किया है मैं उनको बता दूं लास्ट में कि बैच अगर ज्वाइन करना चाहते हैं कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कुछ स्पेशल नहीं पढ़ेंगे दोस्त, बस जो पूरा आपका ट्रेड का स्पेशल है, ट्रेड का जो थियरी है वो पूरा हम लोग कवर कर रहे होंगे शुरू से, एकदम बेसिक आपसे लेके जो इंजन तक हम लोग जाते हैं diesel mechanic वाले उसको पढ़ रहे होंगे, ठीक है। और जो मोटर छत्तीस चैप्टर टोटल मैंने इसमें सिलेबस में डिस्कस किए हैं, छत्तीस चैप्टर हम लोग आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे। छत्तीस चैप्टर या आप बोल सकते हो जो टॉपिक्स हैं इंजन में, तो क्या हो गया, टॉपिक्स अलग अलग हो जाते हैं विस्तृत, तो वो टोटल छत्तीस चैप्टर हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। और जो मोटर मैकेनिक व्हीकल है टोटल यहाँ पर लगभग छियालीस से सैंतालीस चैप्टर हैं, उसको हम लोग इस कोर्स के अंतर्गत कवर करने वाले हैं। तो अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो सही समय पे ज्वाइन कर लीजिएगा, शुरू से आप हमारे क्लास के साथ जुड़ जाएंगे, ठीक है भाई। तो आज की क्लास में यहीं तक, उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो एक बार दोस्त वीडियो को लाइक भी करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए प्रश्नों की एक श्रृंखला के साथ। क्लास से जुड़ने के लिए आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।